जिम्मेदारियों का बोझ परिवार पे पड़ा तो, जिम्मेदारियों का बोझ परिवार पे पड़ा तो, ऑटो रिक्शा ट्रेन को चलाने लगी बेटियां।
वाह वाह।
जिम्मेदारियों का बोझ परिवार पे पड़ा तो, ऑटो रिक्शा ट्रेन को चलाने लगी बेटियां। साहस के साथ अंतरिक्ष तक भेद डाला, सुना वायुयान भी उड़ाने लगी बेटियां, सुना वायुयान भी उड़ाने लगी बेटियां। और कितने उदाहरण ढूंढ कर लाऊं, हर क्षेत्र शक्ति आजमाने लगी बेटियां, हर क्षेत्र शक्ति आजमाने लगी बेटियां। वीर की शहादत पे अर्थी को कांधा देके अब शमशान तक जाने,
वाह वाह,
अब शमशान तक जाने लगी बेटियां। घर में बटा के हाथ। बहुत से चुटकुले बेटियों पर, नारियों पर बने हैं, हम सब हंस लेते हैं, लेकिन पंक्तियां समर्पित कर रही हूं, हमारी पीड़ा है। घर में बटा के हाथ, रहती हैं माँ के साथ, पिता की समस्त बाधा हरती हैं बेटियां। कटुवाक्य बोलने से पूर्व सोचती हैं खूब, मन में सहमती हैं डरती हैं बेटियां।
क्या बात है।
बेटे हो दंड भले आपका दुखा दे दिल, कष्ट सह के भी धैर्य धरती हैं बेटियां, कष्ट सह के भी धैर्य धरती हैं बेटियां।
वाह
प्रश्न ये ज्वलनशील सबके लिए है आज, नित्य प्रति कोख में क्यों मरती हैं बेटियां, नित्य प्रति।
वाह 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 वाह।
और इस श्रृंखला का अंतिम छंद, वास्तव में हम चुटकुलों पर हंस लें, लेकिन ये कविता आप तक कुछ प्रश्न रख रही है और विश्वास के साथ रख रही है कि इन प्रश्नों को कभी हल नहीं कर पाएंगे, इन प्रश्नों का उत्तर आप कभी नहीं ढूंढ पाएंगे। ये कविता आप सब तक कुछ प्रश्न पहुंचा रही है। ललिता विशाखा राधा रानी बेटी होती नहीं, ललिता विशाखा राधा रानी बेटी होती नहीं, यशोदा दुलारे नंद नंदन नचाता कौन, अनुसुईया जैसी बेटी तप साधिका ना होती, पालने में ब्रह्मा विष्णु रुद्र को झुलाता कौन? पालने में ब्रह्मा विष्णु रुद्र को झुलाता कौन? जनता जनार्दन बताए एक बात आज, जनता जनार्दन बताए एक बात आज, सावित्री ना होती सत्यवान को बचाता कौन? सावित्री ना होती सत्यवान को बचाता कौन? सब कुछ होता, सब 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 कुछ होता, पर एक बात सोच लेना, कविता ना होती तो ये कविता सुनाता कौन?
वाह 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 वाह, क्या बात, वाह।